दोस्तों स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों चलिए बिहार के टॉप बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं और साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दे।
बड़ी खबर में देखिए, तमिलनाडु में बिहारी मजदूरों से मिले नीतीश सरकार के अधिकारी, कहा फर्जी थे वायरल वीडियो, अफवाह से फैली थी दहशत। जहाँ देखिए, तमिलनाडु में बिहारी मजदूरों पर कथित हमलों की खबरें पूरी तरह फर्जी थी। हमले के वायरल वीडियो की अफवाह के चलते लोगों में डर बैठ गया है और जिसके चलते अफरा तफरा मच गई है। दरअसल बिहार सरकार के अधिकारी तमिलनाडु गए थे, वहां उन्होंने बिहार के मजदूरों से बात की और उन्हें समझाया कि वायरल वीडियो फर्जी है। अधिकारियों का कहना है कि फिलहाल हालात सामान्य है। बिहार सरकार के अधिकारी बाल मुरुगन और संतोष कुमार तमिलनाडु सरकार के अधिकारियों से बातचीत के लिए चेन्नई गए थे। बिहार ग्रामीण विकास विभाग के सचिव बाल मुरुगन ने चेन्नई में पत्रकारों से बातचीत में बताया कि सोशल मीडिया पर कुछ वीडियो सामने आए थे जिनमें बिहारी मजदूर पर हमले की बात की गई थी। अब जांच में ये खबरें फर्जी निकली है जिसकी पुष्टि हो चुकी है। बिहार सरकार के अधिकारियों ने चेन्नई में बिहार के प्रवासी मजदूरों से बातचीत भी की और उन्हें समझाया कि यह पूरा मामला फर्जी है, वह परेशान न हो। बाढ़कर में देखिए, लैंड फॉर जॉब घोटाले में लालू यादव से सीबीआई की पूछताछ खत्म, तीन घंटे तक पूछे सवाल। जब देखिए, सीबीआई ने नौकरी के बदले जमीन घोटाला मामले की जांच के तहत मंगलवार को पूर्व रेल मंत्री लालू प्रसाद यादव से करीब तीन घंटे तक पूछताछ की। अधिकारियों ने यह जानकारी दी। यह मामला लालू प्रसाद के परिवार के तोहफे में जमीन देकर या जमीन बेचने के बदले में लोगों को रेलवे में कथित तौर पर नौकरी देने से संबंध है। यह मामला 2004 से 2009 के बीच लालू प्रसाद के रेल मंत्री रहने के समय का है। वहीं देखिए, तेजस्वी यादव बोले, लोकसभा चुनाव में महागठबंधन जीतेगी सैंतीस सीटें, इसीलिए बेचैनी है। बीजेपी का जवाब, पहले उनचालीस जीते थे, अब चालीस जीतेंगे। जब देखिए, उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने कहा कि बीजेपी के लोगों ने किसी एजेंसी के जरिए एक इंटरनल सर्वे कराया है। सर्वे में ये बात सामने आई है कि आज के समय अगर लोकसभा चुनाव होता तो बिहार में चालीस में से सैंतीस सीटें महागठबंधन को मिलेगी, बाकी तीन सीटों पर कड़ा मुकाबला होगा। उन्होंने आगे कहा कि बीजेपी को डर 2024 का है। हम लोग जब पूर्व में विधानसभा चुनाव लड़े थे तो सीट पर फर्क सिर्फ बारह हजार वोटों का था। अब तो मुख्यमंत्री जेडीयू और हम पार्टी हमारे साथ महागठबंधन में है, इसलिए वोटिंग परसेंटेज को देखे, गुना करें या नंबर को देखे तो मुकाबला कहीं से नहीं है, इसलिए बेचैनी है। आपको बता दें कि सोमवार को पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी के पटना स्थित आवास 10 सर्कुलर रोड में सीबीआई ने छापेमारी की। लगभग साढ़े चार घंटे तक उनसे पूछताछ की गई। तेजस्वी यादव का ये बयान छापेमारी के बाद एक कार्यक्रम में सोमवार के देर शाम को दिया गया। वहीं बीजेपी के प्रदेश प्रवक्ता प्रेम रंजन पटेल ने तेजस्वी के दावे पर कहा कि भ्रम फैला रहे हैं। नरेंद्र मोदी दुनिया के पॉपुलर व्यक्ति हैं। देश की इच्छा है कि वे एक बार फिर से पीएम बने। बिहार के लोगों ने 2014 और 2019 में भी नरेंद्र मोदी का साथ दिया था। लोगों को सबसे अधिक किसी पर भरोसा है तो नरेंद्र मोदी पर, इसीलिए पिछली बार लोकसभा चुनाव में उनचालीस सीटें एनडीए को मिली थी, इस बार चालीस सीटें आएगी।
वहीं देखिए, लालू के समर्थन में उतरे प्रियंका गांधी, कहा लालू परिवारों को वर्षों से किया जा रहा है प्रताड़ित। जहाँ देखिए, नौकरी के बदले जमीन रजिस्ट्री कराने के मामले में तत्कालीन रेल मंत्री लालू प्रसाद यादव, उनकी पत्नी राबड़ी देवी और बड़ी बेटी मीसा भारती से सीबीआई ने घंटों पूछताछ की। 6 मार्च को राबड़ी देवी से सीबीआई ने करीब पाँच घंटे पूछताछ की थी और कल दिल्ली स्थित मीसा भारती के आवास पर पहुंची सीबीआई की टीम ने करीब चार घंटे तक एक नहीं बल्कि दो बार लालू प्रसाद यादव और मीसा भारती से पूछताछ की। सीबीआई की इस कार्रवाई से राजद कार्यकर्ता काफी नाराज है। बिहार के डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव ने कहा कि बार बार आने से अच्छा है कि सीबीआई राबड़ी आवास में ही अपना दफ्तर खोल ले। लालू परिवार के समर्थन में कांग्रेस नेत्री प्रियंका गांधी भी उतर आई है। उन्होंने ट्वीट करके लिखा कि जो विपक्षी नेता भाजपा के सामने झुकने को तैयार नहीं है, उन्हें ईडी या सीबीआई के जरिए प्रताड़ित किया जा रहा है। आज राबड़ी देवी जी को परेशान किया जा रहा है। वहीं लालू प्रसाद जी व उनके परिवारों को वर्षों से प्रताड़ित किया जा रहा है, क्योंकि वे झुके नहीं है। भाजपा विपक्ष की आवाज़ दबाना चाहती है। बड़ी खबर में देखिए, बिहार बोर्ड ने जारी की दसवीं के आंसर की इस दिन तक दर्ज करा सकते हैं आपत्ति। जहाँ देखिए, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने दसवीं के आंसर की जारी कर दिया है। ऑब्जेक्टिव प्रश्नों के लिए बिहार बोर्ड ने आंसर की जारी की है। दसवीं की परीक्षा दे चुके छात्र छात्राएं बोर्ड के आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर आंसर की चेक कर सकते हैं। छात्र छात्राएं Bihar board online dot Bihar dot government dot in पर जाकर आंसर की चेक कर सकते हैं। वहीं 2023 में मैट्रिक की परीक्षा दे चुके छात्र आंसर की पर आपत्ति दर्ज करा सकते हैं। बिहार बोर्ड के मुताबिक 10 मार्च 2023 तक छात्र छात्रा आपत्ति दर्ज करा सकते हैं। बड़ी खबर में देखिए, बिहार में बारिश को लेकर बड़ी जानकारी, पाकिस्तान से आ रही हवाओं से बदलेगा मौसम का मिजाज। जब देखिए, देश के पश्चिमी हिस्सों में इस समय प्री मानसून गतिविधियों ने जोर पकड़ा है। राजस्थान, मध्य प्रदेश में बारिश, ओले व तेज हवाएं चल रही है। फसलों को भारी क्षति हुई है। इस कारण 8 से 10 मार्च के बीच भागलपुर समेत बिहार के कई जिलों में हल्के बादल छाए रह सकते हैं। इस दौरान पश्चिमी या पश्चिमी हवा चलने की संभावना है। भागलपुर में 8 से 10 मार्च के बीच हवा की औसत गति 10 से 15 किलोमीटर प्रति घंटा रह सकती है। हवा की गति 10 मार्च से फिर कम होगी। दूर दराज इलाकों में हल्की बूंदाबांदी हो सकती है, हालांकि भारी मात्रा में बारिश संभावना नहीं है। वहीं 8 से 10 मार्च के दौरान अधिकतम तापमान में कमी आने की संभावना है। वहीं 11 मार्च से अधिकतम तापमान में फिर से वृद्धि संभव है। बड़ी खबर में देखिए, होली में शराबियों और हुड़दंगियों पर सिविल ड्रेस में नजर रखेगी पुलिस, ड्रोन से रखी जाएगी नजर। जी देखिए, होली के मौके पर मद्य निषेध उत्पाद एवं निबंधन विभाग 24 घंटे का विशेष अभियान चलाएगा। उत्पाद विभाग के अधिकारी मंगलवार की शाम सात बजे से बुधवार की रात तक शराब का अवैध कारोबार करने वालों पर नजर रखेंगे। उत्पाद आयुक्त बी कार्तिक धनजी ने सोमवार को आयोजित प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि कर्मचारी से लेकर अधिकारी तक सड़कों पर रहेंगे। दियारा इलाकों में विशेष चौकसी बरती जाएगी। प्रमुख चौराहा, संवेदनशील स्थानों पर विशेष निगरानी रहेगी। ड्रोन के साथ श्वान दस्ता की मदद भी छापेमारी ली जाएगी।
उन्होंने बताया कि पिछले एक सप्ताह से अवैध शराब के विरुद्ध पुलिस और उत्पाद टीम चौंतीस हजार से अधिक छापेमारी की है। इसमें छह हजार से अधिक अभियुक्तों को गिरफ्तार भी किया गया है। इस दौरान एक लाख अड़तीस हजार लीटर से अधिक शराब बरामद की गई है, जिसमें अस्सी हजार लीटर देसी जबकि सत्तावन हजार लीटर से अधिक विदेशी शराब है। खबर में देखिए, बीपीएससी प्रारंभिक परीक्षा की ओएमआर सीट जारी, परिणाम जल्द जारी होने की संभावना। जहाँ देखिए, बिहार लोक सेवा आयोग ने बीपीएससी अड़सठवीं प्रारंभिक परीक्षा की ओएमआर सीट जारी कर दी है। बीपीएससी संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा में भाग लेने वाले अभ्यर्थी अपनी ओएमआर सीट या उत्तर पुस्तिका आयोग की वेबसाइट bpsc.bihar.nic.in पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। अभ्यर्थी ध्यान रखें कि ओएमआर सीट डाउनलोड करने का लिंक 12 मार्च 2023 तक की वेबसाइट पर उपलब्ध होगा। साथ ही आपको बता दें कि आयोग ने ओएमआर सीट जारी करने से एक दिन पहले ही सामान्य अध्ययन के पेपर की फाइनल आंसर जारी की है और फाइनल आंसर की पर भी 7 मार्च तक आपत्तियां मांगी है। बड़ी खबर में देखिए, बिहार में आज से होगा गर्मी का दौर शुरू, मार्च में ही होगा तपिश का एहसास। जी देखिए, बिहार समेत देश के कई राज्यों में मार्च से ही गर्मी का असर शुरू होने वाला है। इस साल मई महीने तक सामान्य से ज्यादा गर्मी पड़ने की आशंका है। इस दौरान तेज गर्म हवाएं भी चल सकती है। भारतीय मौसम विभाग ने मंगलवार को पूर्वानुमान जारी किया है। इन संभावित हालात के मद्देनजर केंद्र सरकार ने राज्यों को परामर्श जारी कर गर्मी जनित बीमारियों से निपटने के लिए जरूरी तैयारी करने को कहा है। बिहार में भी पारा लगातार बढ़ता ही जा रहा है। तैंतीस दशमलव दो डिग्री सेल्सियस के साथ शेखपुरा सबसे गर्म शहर बना गया है। वहीं देखिए, मौसम विभाग के मुताबिक मार्च से ही मई महीने तक उत्तर भारत में अधिकतम तापमान सामान्य से अधिक रहने की संभावना है। में देखिए, बिहार दिवस पर स्कूली बच्चों को सौगात, राज्य के पर्यटन स्थलों पर तीन दिन प्रवेश मुफ्त। जी देखिए, बिहार दिवस के अवसर पर इस साल राज्य के बच्चे तीन दिनों तक प्रदेश के महत्वपूर्ण पर्यटन स्थलों के मुफ्त सैर कर सकेंगे। यही नहीं, पटना चिड़ियाघर भी उनके लिए खुले रहेंगे। यहाँ वे तीन दिनों तक मुफ्त प्रवेश कर सकेंगे। साथ ही आम लोग पटना के सिनेमा घरों में चुनिंदा फिल्में मुफ्त में देख सकेंगे। बिहार म्यूजियम के महानिदेशक अंजनी कुमार सिंह की अध्यक्षता में हुई बैठक में यह निर्णय लिया गया है। बैठक में सभी विभागों को अलग अलग जिम्मेवारी सौंपी गई है। बिहार दिवस का आयोजन 22, 23 और 24 मार्च को पूरे प्रदेश में आयोजित होगा। वहीं इस वर्ष यह युवा शक्ति बिहार की प्रगति थीम पर आयोजित किया गया है। बड़ी खबर में देखिए, बिहार में घर बनाना होगा महंगा, ईंट के बढ़ेंगे दाम, सरकार टैक्स वसूलेगी, जो नहीं देंगे वो बंद होंगे, ईंट भी होगी जब्त। जी देखिए, बिहार में जल्द ही घर बनाना महंगा होने वाला है। राज्य में ईंट के दाम बढ़ने वाले हैं। नीतीश सरकार ने टैक्स नहीं चुकाने वाले ईंट भट्टों के खिलाफ कार्रवाई का मन बना लिया है। उन्होंने एक सप्ताह की मोहलत देते हुए अंतिम चेतावनी दी गई है। इस अवधि में अगर वे टैक्स का भुगतान नहीं करते हैं तो ईंट भट्टे को बंद कर दिया जाएगा। यही नहीं, उनकी तमाम ईंटों को भी जब्त कर लिया जाएगा। इसका सीधा असर आम जनता पर पड़ सकता है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अब तक राज्य भर में बड़ी संख्या में संचालित ईंट भट्टे टैक्स नहीं चुकाते हैं। ऐसे भट्टे संचालकों पर सरकार सख्ती करने जा रही है। इसके बाद संचालकों को ईंटों पर टैक्स हर हाल में चुकाना पड़ेगा। इसका सीधा असर ग्राहकों पर पड़ेगा।
ईंट भट्टा संचालक टैक्स की राशि ग्राहकों से वसूलेंगे। ऐसे में घर बनाने की लागत और महंगी हो जाएगी। में देखिए बिहार के सभी शहरों में किचन तक पाइप से होगी गैस की सप्लाई, जाने कब से पूरे होंगे प्रोजेक्ट। जी देखिए बिहार के सभी शहरों में किचन तक पाइप से गैस की सप्लाई की योजना पर काम चल रहा है। अभी बिहार के ऐसी आठ परियोजना पर काम हो रहा है। अगले पाँच से सात साल में बिहार के सभी शहरों में पाइपलाइन से रसोई गैस की आपूर्ति करने का लक्ष्य रखा गया है। लेकिन बिहार में चल रही कई परियोजना समय से नहीं चल रही है। 2024 तक पूरी हो जाने वाली परियोजनाएं अब 2028 तक पूरी होने की बात कही जा रही है। खबर में देखिए बिहार में अब आना जाना होगा और आसान, 80 नए रूटों पर चलेगी बसें। जी हाँ देखिए बिहार में विभिन्न शहरों और कस्बों से आवागमन और आसान होने वाला है। राज्य भर में 80 नए मार्गों पर अब बसों का परिचालन हो सकेगा। इन मार्गों का निर्धारण करके इसकी अधिसूचना परिवहन विभाग ने जारी कर दी है। तय मार्ग पर परिचालन के लिए बसों को परमिट जारी होगा। जिलों की मांग और लोगों की सुविधाओं को देखते हुए राज्य सरकार ने यह निर्णय लिया है। कर में देखिए एनएच पर 10 फीसदी तक बढ़ेगी टोल दरें। जब देखिए एक्सप्रेसवे और नेशनल हाईवे पर सफर महंगा किए जाने की तैयारी है। आगामी पहली अप्रैल से national highway authority of India की तरफ से टोल दरों को बढ़ाया जाएगा। इस बार पाँच से दस फीसदी तक टोल दरों में इजाफा हो सकता है। वहीं टोल दरें बढ़ाने के लिए एनएचआई की परियोजना क्रियान्वयन इकाई काम कर रही है। 25 मार्च तक सभी पीआईओ से संशोधित टोल दरों का प्रस्ताव भेज दिया जाएगा, जिन्हें सड़क परिवहन मंत्रालय की मंजूरी के बाद लागू किया जाएगा। कार एवं हल्के वाहनों के लिए टोल दरें पाँच फीसदी बढ़ेगी और भारी वाहन के लिए दस फीसदी तक बढ़ने की संभावना है। बड़ी खबर में देखिए राज्य में नवोदय की तर्ज पर खुलेंगे अति पिछड़ा कन्या विद्यालय। जी देखिए सूबे के सभी जिलों में नवोदय विद्यालय की तर्ज पर पिछड़ा अति पिछड़ा कन्या आवासीय विद्यालय खुलेंगे। यही नहीं उनमें तमाम सुविधाएं नवोदय विद्यालय जैसे ही होगी। नामांकन से लेकर पढ़ाई और आवास की सुविधा नवोदय विद्यालय के पैटर्न पर होगी। अति पिछड़ा कल्याण विभाग ने इस संबंध में व्यापक कार्ययोजना बनाई है। विभाग की योजना है कि सुदूर इलाकों की पिछड़ा अति पिछड़ा वर्ग की छात्राओं को अध्ययन के लिए राष्ट्रीय मानक के अनुरूप विद्यालय उनके जिले में स्थापित हो ताकि उन्हें पढ़ाई में किसी तरह की परेशानी न हो। आपको बता दें कि इस समय ग्यारह जिलों में बारह अन्य पिछड़ा वर्ग कन्या आवासीय विद्यालय स्थापित किए गए हैं। वहीं पिछले दिनों सात जिलों में अति पिछड़ा पिछड़ा कन्या आवासीय विद्यालय के भवन निर्माण की योजना को कैबिनेट ने मंजूरी दी है। इन जिलों में शीघ्र ही विद्यालय निर्माण की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। नए विद्यालय के बाद सूबे में अठारह जिलों में पिछड़ा अति पिछड़ा कन्या आवासीय विद्यालय हो जाएंगे। आज के लिए बस इतना ही। इसी तरह बिहार के डेली न्यूज़ देखने के लिए आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।